भारतीय जनता पार्टी ने आठवें राज्यसभा प्रत्याशी के रूप में संजय सेठ का आज नामांकन कराया। UTTAR PRADEsh सरकार में कैबिनेट मंत्री Ashish Patel हमारे साथ मौजूद हैं। जीत को लेकर कितना आश्वस्त हैं मंत्री जी?
निश्चित तौर पे हम आठवीं सीट पचास से ज़्यादा विधायकों के समर्थन के साथ जीतेंगे और इंतजार करिए, पीडीए से जुड़े लोग ही प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की जो नीतियां हैं, पीडीए के लिए जो कार्य हैं, उनसे प्रभावित होकर के हमारे साथ आकर के खड़े हो जाएंगे।
पीडीए की आपने बात करी है, Pallavi Patel जो हैं आपकी, मुझे लगता है रिलेशन में भी हैं, वो भी पीडीए की बात करें और उन्होंने कहा कि हम सपा के राज्यसभा जो प्रत्याशी उनको वोट नहीं देंगे क्योंकि Akhilesh Yadav ने पीडीए का ख्याल नहीं रखा है।
इस मीडिया ड्रामा, मीडिया हाइप वाले लोगों के बारे में मुझसे क्या पूछना चाहते हैं? मैं
क्यों आपको क्यों लगता है Pallavi Patel मीडिया में आने के लिए ड्रामा करती हैं?
पुर, उनकी पुरानी हरकतें देखिए, जब भी हम कार्यक्रम करते हैं उस कार्यक्रम में जाना और उसको मीडिया में ड्रामा करना, ये तो पुरानी आदत है। मैं तो सिर्फ इतना कहूँगा कि जब आनंद भदौरिया जी को और रविदास मेहरोत्रा जी को लोकसभा का प्रत्याशी घोषित किया गया था, उस समय उन्होंने आवाज़ क्यों नहीं उठाई?
आपको लगता है Samajwadi Party में उनको दिक्कत है, उनको पार्टी छोड़ देनी चाहिए, कुछ इस तरीके की चर्चा भी है?
ये वो जाने। देखिए, डॉक्टर सोनेलाल पटेल साहब की पार्टी को ख़त्म करने का काम Samajwadi Party ने किया था। उस समय हमारे तीन विधायक जीते थे और तीनों विधायकों को तोड़ करके मुलायम सिंह जी ने हमारी पार्टी को ख़त्म करने का, हमारे नेता आदरणीय डॉक्टर सोनेलाल पटेल साहब को ख़त्म करने का प्रयास किया। तो ये तो सबसे बड़े दुख की बात है कि अगर डॉक्टर साहब इस वक्त जिंदा होते तो उनकी आत, उनकी आत्मा को सबसे ज़्यादा कष्ट होता कि उनकी ही बेटी उस Samajwadi Party के सिंबल से चुनाव लड़ गई जिसने हमेशा उनके साथ दोयम दर्जे का व्यवहार किया।
तो Pallavi Patel अगर इस्तीफा देती हैं तो क्या अपने साथ में लाएंगे आप उनको? कुछ ऐसा है आपके मन में?
देखिए, 2022 के चुनाव में जब आदरणीय कृष्णा पटेल जी वहां से चुनाव लड़ने गई तो उस चुनाव में हमने उनके विरुद्ध प्रत्याशी खड़ा नहीं किया, अपना प्रत्याशी हटा लिया। इसी प्रकार इनके साथ इन्होंने जो कार्य किए हैं उस कार्य के लिए माफी मांग लें। जैसे मैं आपको उदाहरण, कोई राजनीतिक विषय ही नहीं है, इन्होंने सबसे छोटी बहन अमन का जो संपत्ति में हिस्सा है, पूरा ये संपत्ति में हिस्सा ये मार ले गई हैं, उस हिस्से को अपनी छोटी बहन अमन को लौटा दें, जो डॉक्टर साहब की चौथी बेटी है और सबसे छोटी बेटी है, उसका हिस्सा वापस कर दे, सारी लड़ाई खत्म, कोई राजनीतिक लड़ाई ही नहीं है।
कोई महत्वाकांक्षाएं आपको लग रहा है Pallavi Patel की कोई महत्वाकांक्षाएं हैं आगे राजनीतिक करियर को लेकर?
देखिए, महत्वाकांक्षा होना बुरी बात नहीं है, लेकिन महत्वाकांक्षा के लिए पूरे परिवार को तहस नहस कर देना और उसके लिए किसी भी हद तक चले जाना, ये सबसे बुरी बात है। आप जाकर के सबसे छोटी बेटी डॉक्टर सोनेलाल पटेल साहब की उनसे बात करिए, आपने बात भी की है आप लोगों ने, तो उनकी पीड़ा को इन्होंने कभी समझा नहीं। और मैं तो सिर्फ इतना कहूँगा कि इतनी निर्दयी हैं कि उस बेटी का विवाह था और इस विवाह में उसकी सगी माँ को इन्होंने नहीं आने दिया, इससे खराब बात क्या हो सकती है।
अच्छा, Pallavi Patel राहुल गांधी की न्याय जोड़ो यात्रा में शामिल होने जा रही हैं, इसका क्या फर्क पड़ना है, जबकि सपा का समर्थन नहीं किया, उनके दल के साथ में है वो।
मैंने थोड़ी देर पहले क्या कहा कि मीडिया हाइप, मीडिया में बने रहने के लिए कुछ लोग इस तरह का ड्रामा करते हैं। जनता ये सारे ड्रामे को समझ चुकी। 2019 में इसी Congress से वो लड़ चुकी है ना।
मतलब Pallavi Patel की कोई आइडियोलॉजी नहीं है, सिर्फ राजनीतिक ड्रामे के लिए वो इस तरीके के काम कर रही हैं।
आप स्वयं समझदार हैं, आइडियोलॉजी वाला व्यक्ति कभी भी दूसरे दल के सिंबल पर चुनाव नहीं लड़ता।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR PRADEsh सरकार में कैबिनेट मंत्री Ashish Patel हमारे साथ मौजूद है और उन्होंने Pallavi Patel पर एक बड़ा आरोप भी लगाया है कि राजनीतिक स्टंट के लिए वो इस तरीके के काम करती हैं, उनका अपना कोई भी वजूद नहीं और उनको अपनी गलतियों को स्वीकार करना चाहिए। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अरविंद कुमार के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.